bihar के लोगों के लिए जमीन से जुड़ी नई खबर सामने आ रही है। बता दें कि प्रदेश में मौजूद प्लग एंड प्ले औद्योगिक परिसरों में 4 से 6 रुपए प्रति वर्ग फुट किराए पर शेड आवंटित करवाए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि bihar राज्य में इस तरह की 55,605 स्क्वायर फुट के शेड मौजूद है। इन्हीं मौजूद शेड में से निवेशकों के लिए जगह आवंटित की जाएगी। 55,605 स्क्वायर फुट का यह शेड हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, भागलपुर और जहानाबाद के औद्योगिक परिसरों में मौजूद है। निवेशकों के लिए यह आवंटन की प्रक्रिया चालू कर दी गई है। इस संदर्भ में बियाडा के द्वारा वैसी जानकारी जो जरूरी है वह सार्वजनिक तौर पर कर दी गई है। बता दें कि इसके लिए निवेशकों को आवेदन ऑनलाइन करने होंगे। अगर बियाडा की माने तो उनके अनुसार प्लग एंड प्ले परिसर में निवेशकों को 15 साल की लीज रेंट एग्रीमेंट पर अपने हस्ताक्षर करने होंगे। बताते चले कि यह समुचित प्रक्रिया टेक्सटाइल एवं लेदर पॉलिसी के तहत की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार प्लग एंड प्ले औद्योगिक के समूचे परिसरों में टेक्सटाइल और लेदर वस्तुओं के निर्माण को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके साथ ही इन सभी जगहों पर इंसेंटिव भी दिए जाएंगे जो कि टेक्सटाइल एवं लेदर पॉलिसी के तहत ही होगा। अगर हम बात करें कि कितने फुट प्लग एंड प्ले परिसर सभी स्थानों पर आवंटन के लिए मौजूद है, तो भागलपुर में प्लग एंड प्ले सुविधा वाले परिसर में 23,490 वर्ग फुट, मुजफ्फरपुर में 16,740 वर्ग फुट, हाजीपुर में 12,375 वर्ग फुट और जहानाबाद में 3,000 वर्ग फुट मौजूद है। इसके अलावा bihar की राजधानी पटना में भी प्लग एंड प्ले इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित किया जा रहा है, जो कि करीब 2 लाख वर्ग फुट क्षेत्र में किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रकार के सेट में निवेशकों को केवल उनकी उपयोग में लाई जाने वाली मशीन को ही लेकर जाना होता है, बाकी की सभी सुविधाएं वहां पहले से ही मौजूद होती है। वहीं इस तरह के सेट को निवेशकों के केवल किराए पर ही दिए जाते हैं। बताते चले कि बियाडा के औद्योगिक क्षेत्रों में लैंड आवंटन की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है। विशेष रूप से पटना जिले में सिकंदरपुर और बिहटा औद्योगिक क्षेत्र में कपड़ा और खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों के लिए भूमि आवंटन खोला गया है। बता दें कि यह औद्योगिक परिसर एयरपोर्ट से मात्र 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित होंगे। इन सभी क्षेत्रों को हाल ही में अधिसूचित किया गया है। इसी तरह मुजफ्फरपुर में मेगा फूड पार्क खोले जा रहे हैं, जिसके आवंटन की प्रक्रिया को अब खोल दी गई है। मुजफ्फरपुर में कुल 130 एकड़ भूमि मौजूद है, जहां मेगा फूड पार्क खोले जाएंगे। फिलहाल अभी इस स्थान पर भी विकास कार्य चल रहा है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।